बॉस बॉस ये देखो मैं क्या लाया हूँ क्या है इन बॉरियों में कोई खजाना हाथ लगा है क्या खजाना नहीं बॉस इसमें कैलेंडर्स हैं देखिये ये क्रोस का निशान इस कैलेंडर की तारिखों पर क्यों है बॉस ये वो दिन है जब जब आप मीर को फिनिश करने में फेल हो गए थे तो तू यहां मुझे मेरी नाकाम्याबी दिखा रहा है ये क्या कर दिया मेरे नए एक्सपरिमेंट के सारे केमिकल्स तू ने बलबाद कर दिये मुझसे ये गल्तिया क्यों होती है तिमबक्टू ये क्या हो रहा है ये तो बलॉब बन रहा है मुझे इसे कंट्रोल मिला रहा होगा तिमबक्टू मेरी वो मिसाल शुटल कर रहा हो अब इस बलॉब से हमें वीर पे अटैक करके उसे फिनिश करना है यही ना बॉस येस इस बलॉब को हराने का तोड़ वीर कभी नहीं ढून पाएगा वीर ही क्या डॉक्टर प्रेम सहाय भी नहीं ढून पाएगा वीर आज दुनिया का ग्रेटेस्स साइन्टेस्ट मैड मैक्स तुम्हारे खिलाफ एणाने जंग करता है बच सको तो बच के दिखाओ वीर इस बार इस बलॉब के अटेक से तुम नहीं बच सकते तुम्हारा खिल खतम अरे मर गया यह तो निशाना चूप गया जी इमली को अचानक क्या हो गया है इमली इमली क्या कर रही हो एक्सरे विजन आन यह तो किसी एलियन ने इमली पर कबजा कर लिया है मुझे दादा जी को बताने होगा दादा जी यहां गड़बर हो गई है लगता है मैड मैक्स ने एक एलियन के साहरे इमली को अपने काबू में कर लिया है वीर तुम इमली का खयाल रखो और तुमने अपने एक्सरे वीजन में जो उस एलियन की पिक्चर स्टोर की है उसे मेरे कंप्योटर स्क्रीन पर सेंड करो मैं कोई रास्ता निकालता हूँ ठीक है दादा जी रफ़इँ रूपर करा रॉपर करा रूपर कर दादे? भर रुपर बाभ इसे पार रूपर रूपर बाभ बालेक है पिक्पर मच्ण हो आया है आपका काम तो ये चुलबूर और इमली ही कर देंगे वीर अब अपने ही दोस्तों के हाथों फिनिश हो जाएगा अरे इमली चुलबूर मैं वीर हूँ चुलबूर का दोस्त वीर ये एक ब्लॉब है मैंने तुम्हारी प्रोग्रामिंग चिप में सूरे की पॉजिटिव एनर्जीज भेजी है तुम उस पॉजिटिव एनर्जीज को अन करो और इमली और चुलबूर का हाथ थाम के वो एनर्जीज उन में शामिल कर दो जिससे वो ब्लॉब बहर आ जाएगा और तुम उस ब्लॉब को कंट्रोल कर सकते हो उकर नजियो यह मुझे क्या हो गया था मेरा सर क्यों भारी है इमली मैं तुमें सब बाद में समझाता हूँ वीर कोई चाला की मत करना वरना इमली चलवूलब आप वीर को फिरिश कर दो एक्स रनोडर यह क्या उस वीर को फिरिश करो बास मुझे कुछ गड़बर लगती है नहीं यह नहीं हो सकता फिर मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा हेल्प बोस हेल्प मैं लटक गया मैं लटक गया दादाजी अब यहां हां वीर यह जो ब्लॉब है उसे पहले फ्रीज करना होगा फिर उस पर फ्रेम की रेज छोड़कर उसके टुकड़े करके राक बनाना होगा तभी उसकी तभाई से हम बच सकते हैं ठीक है अब फिर तुम्हारा खेल खताम वीर फिर मैंने जो उपाई बताया था वैसा करो वीर ये जो ब्लॉब है उसे पहले फ्रीज करना होगा फिर उस पर प्रेम की रेज छोड़कर उसके टुकड़े करके राह बनाना होगा दादा जी वीर तो समीन में चला गया बॉस आपका काम हो गया वीर इस फिनिश्ट वीर तो कमाल कर दिया वीर एक बार फिर हम जीत गए दादा जी ये जीत इंसानियत की है पॉस अपने ब्लॉब अटैक को तो वीर ने पहले फ्राइ किया फिर फ्रीज कर दिया लगता है वीर के पास आपके हर हमले का जवाब पहले से ही रहता है शुड़कि मक्टूब शुड़कि मक्टूब झाल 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 झाल